हाई फ्रेंड्स आपका स्वागत है firstinvestments.in में और आज हम बात करेंगे कि मंतली एक्सपारी ओगस्त की कैसी रह सकती है कल क्या ओपनिंग एक्सपेक्ट कर सकते हैं और आज मार्केट में क्या हाल रहा है पहले तो ओवरॉल व्यू की बात कर लेते हैं मार्केट की मार्केट कही भी बड़ा मुमेंट नहीं दिखा रही है अपसाइड के लिए भी अर्स ने ग्रिप बनाई हुई है अब दोस्तों बात कर लेते हैं important levels की आज मार्केट ने हमें closing दी around कह सकते हैं 19-319-300 के आसपास exact कहेंगे तो 296 हमारा important level है 19-302 19-302 जिसके उपर मार्केट सस्टेन करने में असमर्थ रही बड़ अगर कल मार्केट gap up open होती है तो हम 19-385 19-385 का level पहला upside expect कर सकते हैं और उसके बाद 19-445 19-445 अगला upside level expect कर सकते हैं market एक downtrend में फसी हुई है अभी बट on a positive side यह है कि आप देखेंगे 230 का level market नहीं तोड़ पा रही है और काफी बड़िया support बना हुआ है 19-260-250 क्या सपस काफी buyers हैं जो market को तूटने नहीं दे रहे हैं अगर आप हमारे view की बात करें तो monthly expiry को लेके हम कहीं न कहीं bullish feel कर रहे हैं based on a lot of factors आप देख सकते हैं Reliance की positive meeting रही है L&T infrastructure के मैं काफी positivity देखने को मिली है आज ही share 1% अप था तो दोस्तों देखते हैं market कल का open होती है बट हम expect कर रहे हैं कि 19-385 market कल जरूर दिखा सकती है like, share, comment करते रहे है first investments को subscribe कीजिए अपने दोस्तों के दाश शेर कीजिए अभी हमारी शुरुआत है और आपकी भी बटाप मेरे साथ जुड़े रहेंगे हम आपको दिखाएंगे live trading कैसे पैसा बनाया जाता है market में बहुत ही असानी से thank you so much दोस्तों like, share, comment, subscribe